सो गाइस आपका बहुत बहुत स्वागत है shri Radharaman institutes के यूट्यूब चैनल में। और ये जो हमारा आज का वीडियो है ये हमारे इस चैनल का टेंथ वीडियो है जो कि ISC के Commerce सब्जेक्ट से रिलेटेड है। सो गाइज आज हम हमारे third chapter sources of finance for a joint stock company को स्टार्ट करने वाले हैं, बट हम इसमें मेन टॉपिक्स के ऊपर अभी नहीं जाएंगे। हम मेन टॉपिक से रिलेटेड कुछ टॉपिक्स हैं जिनका जानना हमारे लिए जरूरी है। अगर हम उन्हें जान लेते हैं तो वो हमारे लिए बेनिफिशियल होगा, हमें इस चैप्टर को समझने में भी आसानी होगी। सो हम उन्हीं टॉपिक्स को अभी डिस्कस करेंगे एंड मेन टॉपिक को हम नेक्स्ट वीडियो से स्टार्ट करेंगे।
सो जो बेसिक्स है जो कि हमें इस चैप्टर के लिए जानना है वो है Joint Stock Company का मीनिंग, Shares का मीनिंग, Debentures का मीनिंग, Finance का मीनिंग और कितने तरीके के सोर्सेज होते हैं Finance को अक्वायर करने के, ये सब चीजें हमें जानना पड़ेगा।
सो गाइस हमारा चैप्टर है sources of finance for a joint stock company. तो sources of finance for a joint stock company का मतलब क्या हुआ कि एक Joint Stock Company जो है वो अपना Finance कहां से लाती है, वो पैसा कहां से लाती है। हर एक कंपनी को बिजनेस कैरी आउट करने के लिए पैसा चाहिए, चाहे वो कितना ही छोटा हो चाहे वो कितना ही बड़ा क्यों ना हो। तो Joint Stock Company जो कि हमारे बिजनेसेस में से सबसे बड़ी मानी जाती है, वो अपना Finance कहां कहां से लाती है, वही हम इस चैप्टर में जानने वाले हैं। सो, सबसे पहले जो बात आती है वो ये है कि एक Joint Stock Company होता क्या है। So a joint stock company is a business organization in which the stock of the company is owned by a large number of people. The stock is divided into a number of parts, each part being known as a share. Whoever buys the share becomes an owner of the company for that considered amount. तो अगर मैं Joint Stock Company को ऐसे ही समझाने लग जाऊंगा डेफिनेशन से तो वो समझना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, इसलिए मैं आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू इसको समझाना चाहता हूँ। आप एक कंपनी स्टार्ट करना चाहते हैं जिसके लिए आपको एक करोड़ रुपए की जरूरत पड़ेगी। अब नॉर्मली होता क्या है कि जब भी कोई स्टार्टअप करता है या फिर जब भी कोई बिजनेस स्टार्ट होता है तो किसी के पास जरूरी नहीं है कि वो जितना पैसा उसमें चाहिए वो उसके पास पहले से ही अवेलेबल हो। बहुत केसेस में क्या होता है कि वो जो आदमी होता है उसके पास उतना पैसा नहीं होता कि वो खुद के कंट्रीब्यूशन से ही वो बिजनेस को स्टार्ट कर सके। तो ऐसे केसेस में वो क्या करता है कि वो उस बिजनेस में कुछ पैसा खुद इन्वेस्ट करता है और कुछ पैसा मार्केट में पब्लिक से लेता है। तो कैसे इसको समझते हैं। आपको एक बिजनेस स्टार्ट करना है जिसके लिए आपको एक करोड़ रुपए की जरूरत है, मगर आपके पास एकदम से एक करोड़ रुपए नहीं है। तो आप, आपने क्या किया, आपने दस लाख रुपए खुद से लगा दिए और ये दस लाख रुपए आपका अपना कंट्रीब्यूशन हुआ। अब 10 लाख रुपए तो आपके बिजनेस में आ गए, मगर आपको बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए कितना पैसे चाहिए? 1 करोड़। तो 1 करोड़ आपको चाहिए, आपने 10 लाख दे दिया है, अभी भी 90 लाख की कमी है। तो वो 90 लाख की कमी को आप कैसे पूरा करेंगे? आप 90 लाख की कमी को कुछ इस तरीके से पूरा कर सकते हैं। आप क्या करेंगे, ये 90 लाख जो है, ये 90 लाख मार्केट में से उठाएंगे। अब कैसे उठाएंगे ये समझिए। आप क्या कर सकते हैं, 90 लाख को 9000 रुपया करके 1000 shares इशू कर सकते हैं मार्केट में। मतलब ये कि आपने क्या किया, आपका जो बाकी का 90 लाख रुपया था जो कि आपको कहीं ना कहीं से जुगाड़ करना था, उसके आपने 1000 टुकड़े कर दिए और हर एक टुकड़ा 9000 रुपया का है। तो इसमें हुआ क्या है, इसमें हुआ ये है कि आपका जो 90 लाख रुपया बाकी का कैपिटल था वो कैपिटल अब डिवाइड हो चुका है 1000 टुकड़ों में, हर एक टुकड़े का दाम है 9000 रुपया। तो अब ये जो आपने 1000 टुकड़ों में इसको बांट दिया है, आप क्या करेंगे, इस 1000 टुकड़े को मार्केट में इशू करेंगे, मार्केट में इसको बेचेंगे। तो मार्केट में बेचने से क्या होगा, लोग इस 1000 टुकड़ा जो कि ये जो 9000 है इसको खरीदेंगे, बदले में आपको 9000 रुपया मिलेगा, पर बदले में आप उसको ओनरशिप देंगे। तो यहाँ पे होगा क्या कि ये जो 1000 shares हैं, ये 1000 shares मार्केट में इशू हो जाएंगे और 1000 shares को 1000 लोग खरीद लेंगे। तो मैंने क्या कहा था कि आप उनको बदले में ओनरशिप दे रहे हैं, इसका मतलब ये हुआ कि 1000 लोगों को बदले में ओनरशिप मिला है। तो क्योंकि 1000 लोगों को बदले में ओनरशिप मिला है तो वो 1000 लोग क्या हो गए, आपके कंपनी के ओनर हो गए। तो Joint Stock Company ऐसा ही कुछ है। तो a joint stock company is a business organization in which the stock of the company is owned by a large number of people. या जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसका जो कैपिटल है वो बहुत सारे लोगों के द्वारा ओन किया जाता है। जैसे हमने यहाँ पे देखा इसका जो 90 लाख रुपए का कैपिटल था वो 1000 लोगों के द्वारा ओन किया गया था। The stock is divided into a number of parts, each part being known as a share. जैसा कि हमने यहाँ पे देखा 90 लाख रुपए का जो स्टॉक या फिर कैपिटल था उसको हमने 1000 टुकड़ों में बांट दिया और हर एक टुकड़ा को यहाँ पे क्या कहा जाता है, share. Whoever buys the share becomes an owner of the company for that considered amount. और जो भी ये आदमी इसको खरीदेगा वो आदमी आपके कंपनी का 9000 रुपया के बदले का हिस्सेदार बन जाएगा। तो Joint Stock Company क्या है? Joint Stock Company एक ऐसा बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है जहां पे कि उस बिजनेस के टोटल कैपिटल को टुकड़ों में बांट दिया जाता है और उस टुकड़ों को मार्केट में बेच दिया जाता है और वो टुकड़ों को पब्लिक में लोग खरीदते हैं और खरीदने के बदले में उन्हें ओनरशिप मिलती है और वो उसके ओनर्स बन जाते हैं। तो इसीलिए इसको कहा गया है कि it is owned by a large number of people. अब जो दो नेक्स्ट टॉपिक्स जिन्हें हमें जानना है वो है shares एंड debentures. तो क्योंकि आप Joint Stock Company समझ चुके हैं तो Joint Stock Company समझने के बाद shares का एक रफ आइडिया आपके दिमाग में हो गया होगा, बट मैं इसको फिर से क्लियर कर दे रहा हूं। जैसा कि उस एग्जांपल में हमने देखा था कि आपको एक करोड़ रुपए की जरूरत थी अपना बिजनेस स्टार्ट करने के लिए, पर आपके पास पूरा का पूरा एक करोड़ रुपया नहीं था। तो आपने क्या किया, दस लाख रुपया खुद से इन्वेस्ट किया और बाकी का नब्बे लाख रुपया को मार्केट में लोगों के द्वारा इन्वेस्ट करवाया। तो आपने कैसे इन्वेस्ट करवाया, आपने उस नब्बे लाख रुपए को एक हजार टुकड़ों में बांट दिया, जिससे कि हर एक टुकड़ा नौ हजार रुपया का हो गया। और आपने इस टुकड़े को मार्केट में भेज दिया, लोगों ने इसे खरीदा और बदले में वे ओनर बन गए। तो आपने यहाँ पे क्या किया है, आपने ये किया है कि आपने उस बिजनेस फर्म के टोटल कैपिटल को टुकड़ों में बांट दिया है। तो वो जो हर एक टुकड़ा है वो हो जाता है एक share. So what is a share? A share is a part of the total capital of a company. मतलब एक कंपनी के टोटल कैपिटल का एक हिस्सा होता है शेयर। जैसा कि यहां पे नब्बे लाख रुपया का एक हिस्सा था नौ हजार रुपया का एक शेयर। सो, अब जो हम नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं वो है debentures. तो अब debentures क्या होते हैं, इसके लिए भी आपको एग्जाम्पल समझना पड़ेगा। अब आपको एक करोड़ रुपए की जरूरत थी अपना बिजनेस स्टार्ट करने के लिए, आपने उसमें से दस लाख का इन्वेस्टमेंट खुद से किया और नब्बे लाख का इन्वेस्टमेंट मार्केट से उठाया। अब आपके पास आ चुका है पूरा एक करोड़ रुपया आ चुका है, आपने अपना बिजनेस स्टार्ट कर दिया, बहुत बढ़िया। मगर हुआ क्या कि छह महीने बीत गए आपके बिजनेस को और छह महीनों में आपके बिजनेस का खर्च बढ़ गया। आपका बिजनेस आपने सोच के रखा था कि इस साल मेरे को एक करोड़ रुपया का जरूरत पड़ेगा, तो आपने उस, उसी के हिसाब से दस लाख खुद डाले और नब्बे लाख मार्केट में से उठाया। मगर अब क्या हो रहा है कि अब आपको पचास लाख रुपए और चाहिए। तो नॉर्मल केसेस में कोई भी बंदा ये सोचेगा कि अब पचास लाख रुपए कहाँ से लाए, तो वो हो सकता है कि ये सोचे कि हाँ मैं काम करता हूं, मैं फिर से पचास लाख रुपए का shares इशू कर देता हूं, मुझे फिर से मिल जाएगा। मगर नहीं, कंपनीज एक्ट ये कहती है कि आपने एक बार shares इशू कर दिया तो आप उसके बाद फिर से नए shares इशू नहीं कर सकते हैं उसी फाइनेंशियल ईयर में। मतलब ये कि यहाँ पे मैंने नब्बे लाख रुपए के लिए shares इशू कर दिए थे, मगर अभी अगर मेरे को और पैसों की जरूरत पड़ती है तो मैं और shares इशू करके पैसा नहीं ला सकता हूं, कंपनीज एक्ट मुझे ये नहीं करने देगी। तो अब कंपनीज एक्ट आपको और shares इशू करने नहीं दे रही है, तो अब आपके पास पैसा कहां से आएगा? तो ऐसे केसेस में आप क्या कर सकते हैं, आप डिबेंचर इशू कर सकते हैं। डिबेंचर क्या होता है? एक डिबेंचर एक तरीके का लोन होता है जो कि एक कंपनी मार्केट में से पब्लिक के द्वारा उठाती है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपको 50 लाख रुपए की और जरूरत है और कंपनीज एक्ट आपको ये 50 लाख रुपए shares के थ्रू नहीं लेने देगी, तो आप क्या कर सकते हैं, इस 50 लाख रुपए के 1000 टुकड़े कर सकते हैं 5000 रुपए के। मतलब आपने क्या किया, 50 लाख रुपए अभी आपको और चाहिए मगर आप shares के थ्रू ला नहीं सकते हैं, तो आपने क्या किया, उसको 1000 टुकड़ों में बांट दिया, एक टुकड़ा 5000 का हो गया। तो ये जो आपने अपने कैपिटल का टुकड़े किए हैं वो हर एक टुकड़ा अब कहलाएगा डिबेंचर। सो अब debentures क्या होते हैं, तो debentures का डेफिनेशन ये कहता है कि a debenture is a type of loan which the company borrows from the public in order to meet its financial requirements. मतलब ये कि ये एक तरीके का लोन है जो कि कंपनी पब्लिक में से बोरो करती है अपने फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट्स को मीट करने के लिए। मतलब ये कि कंपनी जो है उसको अभी और कैपिटल की रिक्वायरमेंट पड़ गई है, तो उसे इस कैपिटल के रिक्वायरमेंट को फुलफिल करना होगा, तो वो अब इस कैपिटल के रिक्वायरमेंट को shares के थ्रू तो फुलफिल नहीं कर सकती है, सो वो अब debentures लेगी। तो debentures क्या हुए, एक तरीके का लोन हुआ जो कि कंपनी बिजनेस के प्रोसीडिंग्स को जारी रखने के लिए पब्लिक में से उठाती है। नेक्स्ट आता है Finance. अब Finance का मतलब क्या हुआ कि Finance का मतलब हुआ कि हमने अपने बिजनेस में कितना पैसा लगाया हुआ है। जैसा कि हम जानते हैं कि हमारे बिजनेस में बहुत टाइप के काम होते हैं, सो उन सारे कामों को करने के लिए हमने अपने बिजनेस में कितना पैसा लगाया हुआ है वो सारा पैसा क्या कहलाता है, Finance. सो Finance का मतलब क्या हुआ कि हमारे बिजनेस में कितना पैसा लगा हुआ है। नेक्स्ट आता है types of sources of finance, मतलब कि सोर्सेस जो है Finance के वो कितने तरीके के होते हैं। तो देखिए Finance के सोर्सेस जो है वो मेनली दो तरीके के होते हैं। पहला होता है long term sources एंड उसके बाद दूसरा आता है जो कि है short term sources. So long term sources का मतलब क्या हुआ, long term sources का मतलब हुआ वो सोर्सेस जहां से कि हम हमारे Joint Stock Company के लिए लंबे समय के लिए कैपिटल ला सकते हैं। एंड अगर आपको अपने कंपनी के लिए छोटे समय के लिए कैपिटल लाना है तो छोटे समय के लिए आप जहां से कैपिटल लाएंगे वो कहलाएगा short term sources of finance. So long term sources of finance में जो आते हैं वो है shares, debentures, ये सब हैं सोर्सेस जहां से कि आप लंबे समय के लिए अपने Joint Stock Company के लिए Finance ला सकते हैं। एंड short term sources में आता है loans from commercial banks. So ये वो जगह है जहां से कि आप छोटे समय के लिए अपने Finance को ला सकते हैं। मतलब अगर आपके बिजनेस में छोटे समय के लिए पैसा चाहिए तो वो आप इन सोर्सेज के थ्रू ला सकते हैं।
सो गाइज, आज के इस वीडियो में हमने हमारे third chapter sources of finance for joint stock company के कुछ बेसिक चीज़ों को जाना है। हमने अभी अपना मेन चैप्टर स्टार्ट नहीं किया है, बट अगले वीडियो में हम हमारे मेन चैप्टर को स्टार्ट करेंगे और जो मेन टॉपिक्स हैं उनको भी जानेंगे।
सो गाइज, हमारी ये आज की वीडियो यहीं पे ख़त्म होती है। एंड इस वीडियो को ख़त्म करने के साथ साथ मैं आपको बस एक ही एडवाइस देना चाहता हूँ कि आप प्लीज़ इस वीडियो पे पूरे डिपेंडेंट ना हो जाएं। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप जिस भी बुक को फॉलो करते हैं आप एक बार उस बुक को जाके पढ़िए, एकदम से इस वीडियो पे डिपेंडेंट मत हो जाइए। एंड अगर ये वीडियो को आप एग्जाम के समय में देख रहे हैं then I request you not to take this video as the only source जिससे कि आप एग्जाम में अच्छे मार्क्स स्कोर कर पाएँ। आप प्लीज़ जाके अपने कोई भी टेक्स्ट बुक हो उसे अच्छे से पढ़िए।
तो गाइस आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी और अगर ये वीडियो आपके लिए थोड़ी सी भी हेल्पफुल रही होगी तो प्लीज़ इस वीडियो को एक बार लाइक जरूर कर दीजिए। और अगर आप ऐसे वीडियोस और भी फ्यूचर में देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। और अगर आपके कुछ भी डाउट्स, क्वेरीज या फिर क्वेश्चंस हैं उनको कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिए। एंड अगर आपके कुछ ऐसे दोस्त हैं जो कि इससे कुछ हेल्प पा सकते हैं तो इन ये वीडियो आप उनको भी प्लीज जरूर शेयर कर दीजिएगा। तब तक के लिए do take very good care of yourselves and bye bye and जय हिंद।